उन्नीसवें अध्याय का पाठ करते हुए संधि संध्यंग निरूपण या इतिवृत्त विवेचन पर हम आज करेंगे। पहली ही कारिका में कहा है, इतिवृत्तम तो नाट्यस्य शरीरम परिकीर्तितम। इतिवृत्त नाट्य का शरीर कहा गया है। जैसे मनुष्य का शरीर होता है, ऐसे ही नाट्य नाट्य पुरुष का जो शरीर है, वह उसका इतिवृत्त है। कथा वस्तु भी उसको कह सकते हैं, वस्तु विधान भी कह सकते हैं। पंचभी संधिभिस्तस्य विभाग परिकल्पितः। पाँच संधियों के द्वारा उसका विभाजन किया जाता है। जैसे शरीर में संधियाँ या जोड़ होते हैं, हमारे शरीर के अलग अलग अवयव, वो संधि स्थल उनके हुआ करते हैं। उसी प्रकार से नाट्य शरीर इतिवृत्त इतिवृत्त में भी ये संधियाँ हुआ करती हैं। जहाँ एक अंग समाप्त हो गया, कथावस्तु का एक भाग समाप्त हो गया, अगला आरंभ हुआ तो वहाँ अगली संधि आरंभ होगी। संस्कृत में पुल्लिंग है संधि शब्द, और हिंदी में हम स्त्रीलिंग में उसका प्रयोग करते हैं। इतिवृत्तम त्रिधा चैव बुधस्तु परिकल्पयेत। कवि को चाहिए कि वो दो प्रकार के इतिवृत्त की परिकल्पना अपने नाट्य के लिए करे। यह कवियों के लिए भी उपदेश है भरत मुनि के द्वारा और अभिनेताओं के लिए भी है ही। कवि नट उपदेशार्थम शास्त्रमिदम, ऐसा अभिनव गुप्त कहते हैं। कवियों और नटों को सिखाने के लिए यह शास्त्र पूरा भरत मुनि ने रचा है। तो यह कवियों के लिए भरत मुनि कहते हैं कि कोई भी कवि सबसे पहले, कवि अर्थात जो नाटक लिखता है, नाटक भी काव्य है, नाट्य लिखता है, दृश्य काव्य, तो वह अपनी कथावस्तु की परिकल्पना करेगी। कैसी कथावस्तु, कहानी उसको लेना है। उस कथावस्तु के भी दो प्र, दो प्रकार होंगे, एक तो आधिकारिक और प्रासंगिक। तो इसी के उत्तरार्ध में कहा है आधिकारिकम एकम स्यात् प्रासंगिक मथापरम। एक आधिकारिक होगा, एक प्रासंगिक। इनके नाम में ही लक्षण है। आधिकारिक तो प्रधान इतिवृत्त है, अधिकारी नायक है, उससे संबंधित जितना पूरा घटना विस्तार है, नायक का पूरा जीवन, उसका संघर्ष, उसकी विजय, उसकी फल प्राप्ति, अपने उद्देश्य की प्राप्ति, यह पूरा जो उसमें कथा का विधान है वह आधिकारिक है। और प्रासंगिक जो प्रसंगवश वृत्तांत आता है, रामचरित को लेकर नाटक लिखा जाएगा तो राम जन्म, राम का विवाह धनुर्भंग के पश्चात और राम का राज्याभिषेक की घटना, कैकेयी का वरदान मांग करके राम को वनवास, सीता का हरण, सीता हरण के पश्चात रावण से युद्ध, रावण विजय, रावण वध, उसके पश्चात राम का राज्याभिषेक, ये पूरा जो राम का इतिवृत्त है वह उस नाटक में चित्रित होगा। यह आधिकारिक वृत्त होगा। और प्रासंगिक जो प्रसंगवश कोई वृत्तांत आता है, जैसे कि सीता हरण के पश्चात सीता को ढूंढ रहे हैं, उसमें सुग्रीव से भेंट हो जाती है। सुग्रीव अपना वृत्तांत बताते हैं कि कैसे बाली ने मुझे सताया है। तो सुग्रीव की कहानी उसमें जुड़ जाती है। उसके पहले शबरी से मिलते हैं तो शबरी की कहानी भी उसमें जुड़ जाती है। ये प्रासंगिक है। प्रसंगवश नायक के जीवन में ये घटनाएँ जो उससे सीधे संबंध नहीं रखती हैं, कोई अन्य पात्र का चरित्र उसमें रहता है, ये प्रासंगिक वृत्तांत है। तो यत् कार्यम फल प्राप्त्या सामर्थ्याद उपकल्प्यते तदाधिकारिकम ज्ञेयम अन्यत् प्रासंगिकम विदु। जिसका सारा कार्य फल प्राप्ति के सामर्थ्य से परिकल्पित होता है, नायक को फल की प्राप्ति होगी, इस दृष्टि से जितनी घटनाएँ उससे जुड़कर के परिकल्पित होती हैं वो आधिकारिक होती हैं, और अधिका आधिकारिक के अतिरिक्त जो प्रसंगवश घटनाएँ छोटी मोटी उसके जीवन में होती हैं उनके सहनायक हो सकते हैं, जैसे सुग्रीव है, वो उनके वृत्तांत, उनके जीवन की घटनाएँ वो प्रासंगिक वृत्तांत है। इसके पश्चात आधिकारिक और प्रासंगिक इसमें अंतर बताते हुए आगे कहते हैं, संसारे फलयागे तो व्यापार कारणस्य यह तस्यानुपूर्व्या विज्ञेया पंचावस्था प्रयोक्तव्य। अब ये जो पूरा आधिकारिक वृत्तांत है इसमें पांच अवस्थाएं होती हैं। नायक के जीवन से जुड़ी हुई घटनाएं तो इसमें होंगी, लेकिन नायक के जीवन में उत्थान पतन जो अवस्थाएं आती हैं वो पांच अवस्थाएं उसके जीवन में आएंगी। प्रत्येक मनुष्य के जीवन में भी ये पांच अवस्थाएं आती हैं। हम सबका जीवन इन पांच अवस्थाओं में ही चलता है। सृष्टि भी इन पांच अवस्थाओं में चलती है। दर्शन शास्त्र में, शैव दर्शन में भी सृष्टि, उत्पत्ति, स्थिति, संहार, अनुग्रह, इस प्रकार की पांच अवस्थाएं बताई गई हैं। ये पूरा जीवन, जीवन दर्शन, सृष्टि विज्ञान, इस सब के अनुसार नाटक में भी वही जीवन है। तो उसकी पांच अवस्थाएं होती हैं आधिकारिक वृत्तांत की। आरंभश्च प्रयत्नश्च तथा प्राप्तेश्च संभव नेता च फल प्राप्ति फलयोगश्च पंचमः। आरंभ, प्रयत्न, प्राप्ति संभव, नियताप्ति और फलयोग, ये पांच अवस्थाएं होती हैं। नाम से ही इनका लक्षण भी। कार्य आरंभ करता है नायक, प्रयत्न करता है, जो फल है उसकी प्राप्ति की संभावना दिखती है, संभावना निश्चित हो जाती है और वह फल प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार से पांच अवस्थाएं मनुष्य के जीवन में जिस जो आती हैं, वही नायक के जीवन का चित्रण करते समय ये पांचों अवस्थाएं आएंगी। पांचों के लक्षण भी बताते हैं। औत्सुक्य मात्र बंधस्तु यद बीजस्य निबध्यते महता फलयोगस्य सफलारंभ इष्यते। आरंभ या फलारंभ भी उसको कहते हैं। आरंभ उसके नाम से ही लक्षण है कि कथावस्तु का बीज थोड़ा सा डाला है और दर्शकों में, प्रेक्षकों में उत्सुकता है कि आगे क्या होगा। यह तो कवियों के लिए बहुत आवश्यक है कि निरंतर उत्सुकता उनके मन में बनी रहे कि अब आगे क्या घटना घटती है। यह जो आरंभ, प्रयत्न, प्राप्त्याशा, नेताप्ति, फलागम, ये पांच अवस्थाएं हैं। इनमें घटनाओं का विन्यास इस प्रकार से होगा कि एक से जुड़ कर के दूसरी घटना जो घटती है उसके संबंध में दर्शकों की, प्रेक्षकों की उत्सुकता निरंतर बनी रहे और बढ़ती रहे कि अब आगे क्या होगा। तो औत्सुक्य मात्र के साथ जिसका निबंध थोड़ा सा किया जाता है कि जो नायक उससे जुड़े हुए पात्र हैं वे भी उत्सुक हैं कि आगे अब हमको क्या करना है, और बीज कथा का डाला जाता है, वह आरंभ कहलाता है। और फिर इसका आगे चल के प्रयास किया जाता है फल प्राप्ति के लिए। अपश्यतः फल प्राप्तिम व्यापारो यह फलम प्रति परम चौत्सुक्य गमनम स प्रयत्न परिकीर्तितः। बीज न्यास हो गया, कार्य के लिए कोई आरंभ कर दिया गया, लेकिन उस कार्य की फल प्राप्ति नहीं कहीं भी दिखाई दे रही है, तो प्रयत्न आरंभ किया जाता है फल के प्रति, तो वह प्रयत्न कहलाता है। नाम से ही उसका लक्षण भी है। जब प्रयत्न किया जा रहा है तो थोड़ी संभावनाएं खुल जाती हैं। ग्यारहवीं कारिका में कहते हैं, ईषत् प्राप्तिर्यदा काचित फलस्य परिकल्प्यते भाव मात्रेण तु प्राहुर्विधिज्ञा प्राप्ति संभवम। थोड़ी सी प्राप्ति की संभावना परिकल्पित हो जाती है कि कुछ दिशा खुली है, कदाचित अब कुछ आशा है, यह भाव मात्र से ऐसा बोध होता है तो उसको प्राप्ति संभव कहते हैं। इसीलिए संभावना इसमें है, फल प्राप्ति सही सही कुछ हुई नहीं है, ना उसका कोई निश्चित सामने दिखाई दे रहा है कि हो ही जाएगी, संभावना थोड़ी सी खुली है, यह प्राप्ति संभव कहलाता है। और उसके और आगे बढ़ते हैं तो नेताप्ति चौथी यह स्थिति आ जाती है। नेताम तो फल प्राप्तिम यदा भावे न पश्यति। जब अनुभव उसको होता है कि अब निश्चित है कि अब सामने है फल मेरे, थोड़ा सा और मुझे प्रयास करना है उसके लिए, तो यह नेताप्ति कहलाती है। नेता फल प्राप्ति जहाँ हो जाए वह नेताप्ति कहलाती है। बारहवीं कारिका में नेताप्ति का लक्षण देकर तेरहवीं कारिका में फलयोग, फलागम भी इसको शास्त्रकारों ने बाद में कहा है। अभिप्रेतम समग्रम च प्रतिरूपम क्रियाफलम इतिवृत्ते भवेद यस्मिन् फलयोगः प्रकीर्तितः। अभिप्रेत समग्र रूप में क्रिया का फल जब सामने उसको प्राप्त हो जाए तो उसी इतिवृत्त के उस भाग को फलयोग कहा जाता है। इस प्रकार से पांच अवस्थाएं प्रत्येक रूपक में आती हैं, यह भरत मुनि कहते हैं।
पाँचों के हम उदाहरण संक्षेप में ले लेते हैं। भरत मुनि ने तो उदाहरण नहीं दिए हैं, क्योंकि वो तो प्रवर्तक आचार्य हैं, आकर ग्रंथ उनका है, उनके समय तो नाटक नहीं लिखे गए। जब नाट्यशास्त्र आ गया तदनुसार नाटक लिखे जाने लगे। तो उसके पहले भी कुछ नाटक यद्यपि थे, उनका अभिनय भी हुआ होगा, परंतु भरत मुनि ने उदाहरण नहीं दिए हैं नामोल्लेख पूर्वक और बाद के शास्त्रकारों ने उदाहरण दिए हैं तो हम समझाने के लिए उदाहरण भी यहाँ ले लेते हैं। स्वप्न वासवदत्तम प्रसिद्ध नाटक है। उसमें आरंभ क्या है कि राजा उदयन के राज्य का एक भाग शत्रु ने हड़प लिया है। उस शत्रु से बदला लेकर के वापस राज्य प्राप्त करना और प्रतिष्ठा राजा उदयन की फिर से प्राप्त हो, यह इसके लिए आरंभ किया जाता है। तो उसके लिए योगेंद्र जो मंत्री है वह योजना पूरी बनाता है। उसका आरंभ यह है कि सबसे पहले राजा का दूसरा विवाह करा दिया जाए मगध की राजकुमारी के साथ। मगध की राजकुमारी से दूसरा विवाह हो जाएगा तो राजा को, उदयन को सहायता मगध जैसे शक्तिशाली राज्य की प्राप्त हो जाएगी। तो इसके लिए दूसरा विवाह कराने के लिए आरंभ किया जाता है। तो योगेंद्र आरंभ में ही कहते हैं कि यह सब मैंने आरंभ कर दिया कार्य कि वासवदत्ता को मृत घोषित करा दिया, झूठी खबर उड़वा दी कि पहली रानी जिस पर राजा उदयन बहुत प्रेम रखते हैं और उसके कारण दूसरा विवाह करने को वे कभी भी तैयार ही नहीं होंगे। उस रानी को भी मंत्री ने तैयार कर लिया कि कुछ दिन के लिए आप छद्म वास में रहिए, क्योंकि महाराज को इतना मोह है, आपके लिए इतना प्रेम है कि वे दूसरा विवाह नहीं करेंगे। दूसरा विवाह जब तक नहीं होगा तब तक सहायता मगध की प्राप्त नहीं होगी। रानी इतना बड़ा त्याग करती हैं वासवदत्ता। वे छद्मवास में उसी राजकुमारी के यहाँ सामान्य स्त्री के वेश में रहने को तैयार हो जाती हैं, जिससे कि उन्हीं के पति का दूसरा विवाह कराया जाना है। ऐसी मार्मिक घटना ये होती है। उसमें एक आरंभ किया गया, वासवदत्ता के मरने का मिथ्या समाचार फैला दिया गया और उसको लेकर के योगेंद्रायण जा रहे हैं मगध की राजधानी की तरफ। संयोग से मार्ग में ही पद्मावती जो राजकुमारी है मगध की, उससे भेंट हो जाती है और वे उससे प्रार्थना करते हैं कि मैं एक संन्यासी हूँ, ये मेरी बहन है, अवंती देश की मेरी ये बहन है, इसका पति कहीं चला गया है, इसको कुछ दिन के लिए आप अपने पास निक्षेप या धरोहर के रूप में रख लीजिए। तो वे सौंप देते हैं। यह एक आरंभ हो गया तो उसके बाद योगेंद्रायण कहते हैं कि पद्मावती से विवाह राजा का होगा, ज्योतिषियों ने भी बताया था, और उस विवाह के होने पर सारा जो फलयोग हमारा है उसकी दिशा में हम आगे बढ़ेंगे, राज्य की पुनः प्रतिष्ठा, तो उसकी मैंने बीज वपन कर दिया आज। ये आरंभ अवस्था यहाँ ख़त्म हो जाती है योगेंद्रायण के द्वारा वासवदत्ता को सौंप देने से। पहले अंक के अंत में वो कहते हैं अर्धम अवसितम भारत से, मैंने जो बीड़ा उठाया था, मैंने जो काम आरंभ किया था उसका आधा तो समाप्त हो गया है, बाकी अब दूसरे मंत्री उन पर है कि बाकी कार्य वो करेंगे, राजा का दूसरा विवाह कराना। दूसरी जो अवस्था है प्रयत्न, वह उदयन का किसी तरह उनको अनुनय विनय करके मगध में लाया जाना, मगध के राजा से चुपचाप बातचीत करना कि अब इनकी पत्नी नहीं रही, आप अपनी बहन का, राजकुमारी पद्मावती का विवाह इनसे कर दीजिए। फिर उदयन को मनाया जाना और विवाह करने के लिए किसी तरह उनको तैयार किया जाना, यद्यपि उनका मन नहीं है। वो वासवदत्ता के विरह में बहुत दुखी हैं, उनको यह बता दिया गया है कि वासवदत्ता तो जल करके मर गई है, बहुत दुखी रहते हैं, दुखी मन से विवाह कर लेते हैं, ये प्रयत्न है। और विवाह जब हो गया तो प्राप्ति आशा आरंभ हो जाती है और उसके पश्चात एक स्वप्न दृश्य पांचवें अंक में आता है। वासवदत्ता से पुनर्मिलन, यह भी इस नाटक का वास्तव में कार्य है। वासवदत्ता से वियोग आरंभ में होता है, वासवदत्ता की पुनः प्राप्ति के लिए प्रयास भी होता है और वासवदत्ता से पुनर्मिलन होना। तो स्वप्न में वासवदत्ता को राजा देखते हैं। सचमुच की वासवदत्ता भी वहाँ खड़ी है, क्योंकि वासवदत्ता तो जीवित है, सामान्य स्त्री के वेश में वो रह रही हैं। और राजा सपना देख रहे हैं, सपने में वासवदत्ता को देख रहे हैं, सचमुच की वासवदत्ता भी खड़ी हुई है। और सपने में महाराज बड़बड़ाते हैं, असली वासवदत्ता उत्तर देती है। बहुत ही मार्मिक यह दृश्य है। और उदयन की एक झटके में नींद खुलती, वासवदत्ता जल्दी से पलट कर चल देती है, उसकी एक झलक राजा देख लेते हैं। तो उनको लगता है कि नहीं, वासवदत्ता जीवित है। यद्यपि सब उनको विश्वास दिलाते हैं कि नहीं, आपको भ्रम हुआ है सपने में, पर उनको मन में लगने लगता है कि नहीं, वासवदत्ता कहीं न कहीं है, ये प्राप्त्याशा मानी गई है। और उसके पश्चात युद्ध होता है, जो शत्रु है उस पर विजय प्राप्त कर ली जाती है और योगंधरायण वासवदत्ता को वापस लेकर के आते हैं उदयन के पास कि ये महारानी सचमुच में जीवित थी। राजा और रानी का फिर से मिलन हो जाता है, या नेताप्ति और फलागम की स्थिति होती है। इस प्रकार से पांचों जब लेकर के पहुंचते हैं।
और उदयन कहते हैं कि यह तो वासवदत्ता है। मज़ाक में युगंधरायण कहते हैं कि नहीं, ये मेरी बहन है, मैंने धरोहर के रूप में रखा था। पद्मावती के पश्चात यहाँ नेताप्ति है। उदयन को विश्वास हो जाता है कि नहीं, ये वासवदत्ता ही है। और फिर योगेंद्रायण भी रहस्य खोलते हैं कि हाँ, ये वासवदत्ता ही है, तो फलागम हो जाता है। इस तरह से दोनों अवस्थाएँ अंतिम अंक में, छठे अंक में इसमें सत्यापित होती हैं। पहले अंक में आरंभ है, दूसरे तीसरे में प्रयत्न है और चौथे पांचवें में प्राप्त्याशा है, छठे अंक में नेताप्ति और फलागम है। इस तरह से पाँचों अवस्थाएँ इस नाटक के छहों अंकों में चरितार्थ होती हैं। ये हमने उदाहरण सहित बताया। अब ये पाँच अवस्थाओं के साथ में पाँच अर्थ प्रकृतियाँ भी होती हैं। अर्थ प्रकृति भी कथावस्तु का जो, की जो प्रकृति है, अर्थ कहते हैं कथा, यहाँ पर काव्यार्थ, और उसकी जो प्रकृति है तदनुसार ये पाँच अर्थ प्रकृतियाँ परिकल्पित की गईं। तो पाँच अवस्थाएँ, पाँच अर्थ प्रकृतियाँ, और आगे बताएँगे पाँच सन्धियाँ। ये पाँच पाँच के इसमें युग्म बनते हैं। तो इस प्रकार से अर्थ प्रकृति है पंच तथा बीजादिका अपि, बीसवीं कारिका में कहा है कि इनके साथ पाँचों अवस्थाओं के साथ में क्रमशः पाँच अर्थ प्रकृतियाँ भी चलती हैं। वो अर्थ प्रकृतियाँ क्या हैं कि बीज बिंदु पताका च प्रक्रिया कार्य में च, बीज बिंदु पताका प्रक्रिया और कार्य, ये पाँच अर्थ प्रकृतियाँ हैं। तो जैसी अवस्थाएँ हैं उसके अनुसार घटनाओं का क्रम, घटना विन्यास इनके द्वारा होगा। तो आरंभ अवस्था है उसमें तो बीज होगा ही कि कथा वस्तु का बीज डाला गया और बिंदु में उसका थोड़ा सा विस्तार होता है तो प्रयास उधर किया जाता है फल प्राप्ति के लिए, इधर बिंदु अर्थ प्रकृति आ जाती है। फल प्राप्ति के लिए प्रयास किया जाता है तो अन्य पात्रों से भेंट हो जाती है जो सहायता उसमें करेंगे, जैसे राम की सुग्रीव से भेंट हो जाती है। ये पताका कहलाता है, सहनायक का वृत्तांत पताका है। और प्रक्रिया भी किसी ऐसे व्यक्ति से भेंट जिसका वृत्तांत बहुत दूर तक नहीं चलने वाला है, जैसे शबरी, शबरी से मिले उसका कार्य केवल कार्य केवल इतना ही है, शबरी की भूमिका इतनी है कि वो किष्किंधा की ओर का मार्ग बता देती है कि वहाँ जाइए, वहाँ सुग्रीव जो पहले वानर राज थे उनसे भेंट आपकी होगी तो वो सहायता करेंगे। उसके बाद शबरी की कोई भूमिका नहीं है। ये संक्षिप्त वृत्तांत जो कि दूरगामी ना हो, ये प्रक्रिया हो जाता है। और सुग्रीव से भेंट होती है तो सुग्रीव तो साथ चलते हैं, युद्ध में सहायता करते हैं, सीता के अन्वेषण में सहायता करते हैं। तो सुग्रीव का अपना भी एक कथानक है और वो नायक के साथ में भी सहायता करने के लिए दूसरी घटनाओं में फलयोग तक सम्मिलित होते हैं। ये पताका और प्रक्रिया जो और दो अर्थ प्रकृतियाँ हैं उनमें अंतर है। ये पाँचों अर्थ प्रकृतियाँ हैं, अंतिम कार्य है, परिणति जिसमें हो जाती, कार्य सफल हो जाता है। बीज बिंदु पताका प्रक्रिया और कार्य पाँचों अर्थ प्रकृतियाँ हैं। और लक्षण भी इनके संक्षेप में हम पढ़ लेते हैं। स्वल्प मात्रम समुत्सृष्टम बहुधा यद विसर्पति फलावसानम यच्चैव बीजम तत्परिकीर्तितम। बहुत थोड़ा सा जिसमें समुत्सृष्ट किया गया है, जैसे धरती में बीज डाल देते हैं और प्रतीक्षा करते हैं कि अंकुरित होगा। तो यह बीज वपन कर दिया गया है, जिसमें बीज नाम ही उसको इसीलिए दिया है। लेकिन वो बीज आगे चलकर उगेगा, अंकुरित होगा, पल्लवित पुष्पित होगा, उसमें फल होंगे। तो वृक्ष के दृष्टांत से भी हम कह सकते हैं कि जो बीज डालना है किसी पेड़ को बोने के लिए, पौधे को बोने के लिए, वह बीज नाम की अर्थ प्रकृति है और आरंभ नाम की अवस्था है। फिर उस बीज का उगना आरंभ होना, उगना आरंभ होना यह प्रयत्न हो जाता है, उसके लिए सींचता है, उसको खाद पानी वगैरह देता है। तो प्रयत्न अवस्था हो जाती है और इधर बिंदु, उसका विस्तार फिर अंकुरित होना, ये प्रयोजनानाम विच्छेद यद अविच्छेद कारणम यावत समाप्तिर्बंधस्य स बिंदु परिकीर्तितः। जो बाधाएँ आती हैं, उनमें कहीं कहीं रुकावट आती है, उस रुकावट को रोक करके फिर आगे कथावस्तु को बढ़ाता है, बिंदु फैलता है जिस प्रकार से। इसका उदाहरण देते हैं दूसरे शास्त्रकार की, पानी किसी पात्र में रखा है, उसमें तेल की एक बूंद डालते हैं तो फैल जाती है। तो उस तरह से फिर घटनाएँ जो एक एक बूंद डाली गई है, बीज वपन किया गया है, वो धीरे धीरे फैलता है। तो वह विस्तार लेता है, वह बिंदु कहलाता है बीज के पश्चात। तो कई कई तरह से प्रयास आरंभ होते हैं कार्य फल की प्राप्ति के लिए। और पताका जो तीसरी अर्थ प्रकृति है, यदवृत्तम तु परार्थम स्यात् प्रधानस्योपकारकम प्रधानवच्च कल्पेत सा पताकेति कीर्तिता। प्रधान का उपकारक कोई वृत्तांत जो उसके साथ साथ चल रहा है, उसकी एक अपनी अलग कहानी है, जैसे सुग्रीव की कहानी है रामायण संबंधी नाटकों में तो वह प्रधानवत, उसमें भी फिर ये मुख प्रतिमुख गर्भ, विमर्श, उपसंहार, पाँच सन्धियाँ, आरंभ यत्न, प्राप्त्याशा, नेताप्ति फलागम, पाँचों अवस्थाएँ, ये उसके वृत्तांत में भी होंगी, उसका भी एक जीवन है। तो पताका नायक उसको कहते हैं, जो सहनायक जिससे भेंट होती है प्रधान नायक की प्रधान पात्र की, और उसको अभी एक पताका के रूप में उसका भी एक वृत्तांत होगा। तो पताका कहलाता है। फलम प्रकल्प्यते यस्याः परार्थायैव केवलम अनुबंध विहीनत्वात् प्रकृति विनिर्दिशेत। और केवल परार्थ के लिए ही जिसका फल है, अपना उसका कोई विकास नहीं है, उसमें आरंभ यत्न प्राप्ति आशा नेताप्ति फलागम अवस्थाएँ नहीं है। और किसी पात्र से भेंट होती है, उसकी भूमिका इतनी है कि मार्ग में मिला और थोड़ा सा बता करके, कुछ सहायता करके फिर चला गया तो पुनः वह अवतरित कथा में नहीं होता। सुग्रीव तो एक बार जो राम के साथ हो लिए तो फिर वो रावण वध तक साथ में रहेंगे, राज्याभिषेक में भी वो साथ जाएँगे, पुनः पुनः उनका राम के साथ उपस्थिति उनकी दिखाई जाएगी, पुनः पुनः प्रवेश उनका होगा। पताका और प्रक्रिया में यह अंतर है। उदाहरण इसके दिए जाते हैं कि रामायण संबंधी यदि नाटक है।
तो पताका उसमें सुग्रीव का वृत्तांत है और शबरी का वृत्तांत प्रक्रिया है। अंतिम जो है वो बीज बिंदु पताका प्रक्रिया और कार्य। अंतिम जो अर्थ प्रकृति है वो कार्य है। तो जिस, जिन घटनाओं में परिणति हो जाती है वो कार्य है। यदाधिकारिकम वस्तु सम्यक प्राज्ञ ही प्रयुज्यते, यदर्थो, तदर्थो यह समारंभस तत्कार्यम परिकीर्तितम। जो आधिकारिक वस्तु परिकल्पित की गई है, अच्छी तरह उसका विकास बीज बिंदु पताका प्रक्रिया इन अर्थ प्रकृतियों के द्वारा दिखाया गया है। आरंभ यत्न प्राप्त्याशा नियताप्ति के द्वारा उसका विकास दिखाया गया है। उसको परिणति पर पहुँचा दिया जाए, जिसके लिए सारा प्रयास किया गया था, जिस फल की प्राप्ति के लिए वो फल आ जाए तो यह कार्य कहलाता है। और अवस्था के रूप में फलयोग भी इसी को कहते हैं। तो हम देखते हैं कि ये आरंभ यत्न प्राप्त्याशा नेताप्ति और फलागम, ये पाँच अवस्थाएँ क्रमशः बीज बिंदु पताका प्रक्रिया और कार्य, इन पाँच अर्थ प्रकृतियों से संबंधित हैं। वो केवल अवस्थाएँ हैं और ये प्रकृति है उसकी, घटनाओं का का जो स्वभाव है उसको बताती है। इतना ही इनमें अंतर है, परस्पर इनमें इस प्रकार का संबंध है। अब जो हम उदाहरण के लिए देखना हो तो स्वप्नवासवदत्तम का हमने उदाहरण दिया। तो जहाँ आरंभ है वहीं बीज नाम की अर्थ प्रकृति भी है कि वो योगेंद्रायण कहते हैं कि पद्मावती से विवाह कराना है, उसके लिए आरंभ हमने कर दिया। वासवदत्ता रानी को मृत घोषित कर दिया, झूठी खबर फैला करके उसको हम यहाँ तक ले आए, पद्मावती को सौंप दिया, तो हमने एक आरंभ कर दिया है। इतनी जो प्रकृति है वह बीज प्रकृति होगी। और बिंदु इसी के साथ जुड़ करके इस नाटक में आता है कि ब्रह्मचारी प्रवेश करता है, जब वो सौंप देते हैं उसी समय एक ब्रह्मचारी आता है। तपोवन में वासवदत्ता को अवंतिका के नाम से योगेंद्रायण सौंप देते हैं पद्मावती के लिए, और एक कोई ब्रह्मचारी आता है, वो सारी घटनाएँ बताता है। तो यह विस्तार है कि क्या हुआ पहले, किस तरह से रानी वो राजा शिकार के लिए गए थे, उस शिविर में आग लग गई और रानी जल कर के मर गई, ये सब वो घटनाएँ बताता है। बड़ा कौतुक भी इसमें बढ़ता जाता है दर्शकों का, क्योंकि योगेंद्रायण और वासवदत्ता दोनों जीवित हैं, वो सुन रहे हैं। वो दर्शक तो जानते हैं कि यही वास्तव में योगेंद्रायण और वासवदत्ता हैं। वो संन्यासी के वेश में है, वो रानी सामान्य सामान्य स्त्री के वेश में है। तो उन्हीं के बारे में कोई वहाँ से आया हुआ गांव का ब्रह्मचारी है, जहाँ गुरुकुल में वो पढ़ता था, वो बताता है कि वो लोग जल कर के दोनों मर गए, मंत्री और रानी दोनों। बड़ी दारुण घटना वो बताता है दुखी होकर के। और उसके बाद कुछ बातचीत होती है उस तपोवन में आपस में। तो पद्मावती की इच्छा उसकी दासी बताती है कि वो उदयन को मनी मन चाहती है। तो ये बिंदु है, विस्तार फिर इसमें हुआ कि राजकुमारी पद्मावती स्वयं चाहती है महाराज उदयन से विवाह करना, तो उसके लिए अब रास्ता भी खुल गया है।
पताका इसमें पद्मावती का वृत्तांत है और रामायण के नाटकों में मैंने बताया ही कि सुग्रीव का वृत्तांत है। पद्मावती इसमें सहनायिका है, मुख्य पात्र उदयन और वासवदत्ता है। पद्मावती दूसरा विवाह उससे होता है, वह भी राजकुमारी है। उसका जितना उससे जुड़ा हुआ घटना चक्र है, उसका विवाह होना उदयन से, ये सारी इसमें पताका हम मान सकते हैं। और प्रक्रिया इस नाटक में स्वप्न वासवदत्तम में जो ब्रह्मचारी है, वह थोड़े समय के लिए आता है और पहले क्या क्या घटनाएँ घट गई हैं वो बताता है। उसके बाद उसका प्रवेश फिर से नहीं होता है, उतनी भूमिका उसकी है। तो वह प्रक्रिया ब्रह्मचारी जो बताता है वो प्रक्रिया वृत्तांत है इस नाटक में। और जैसा मैंने कहा कि रामायण संबंधी यदि नाटक है राम कथा पर, तो उसमें शबरी से राम की भेंट, उसमें जो वृत्तांत है वह प्रक्रिया कहलाएगा। और अंत में रावण का वध करके राम राज्याभिषेक, यह कार्य होगी अर्थ प्रकृति। और स्वप्न वासवदत्तम में आरुणि जो शत्रु है उस पर विजय प्राप्त करके वासवदत्ता को फिर से प्राप्त कर लेना राजा उदयन का, उदयन वासवदत्ता का पुनर्मिलन, यह कार्य होगा। इस प्रकार।